Hello friends, welcome to my channel. Friends चलिए बात करते हैं इस वीक में जो आपका जनवरी जनवरी सीरीज का, आप मंथली सीरीज का लास्ट एक्सपायरी वीक आप कह सकते हैं, और ये वीक काफ़ी वॉलेटिलिटी लेवल आप हो सकता है क्योंकि ये बजट सेशन से पूर्व बजट सेशन से पूर्व का लास्ट एक्सपायरी होने वाली है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होने वाला है ना। इस वीक में हम कैसे प्लान करते हैं, बात करते हैं nifty का स्पॉट लेवल है। ध्यान रखिए nifty है, nifty है स्पॉट लेवल है, तो कैसे ट्रेड हमको प्लान करना है। देखिए वीकली टाइम फ्रेम पे लास्ट टाइम में डिस्कस किया, थोड़े चार्ट्स को हम और जूम करते हैं। लास्ट टाइम में डिस्कस किया था nifty ने वीकली टाइम फ्रेम पे क्या डोजी कैंडल क्रिएट किया था। अब देखिए लास्ट टाइम डिस्कस करा था डोजी कैंडल क्रिएट किया। नाउ इस टाइम भी कंटिन्यूअस टू डेज टू वीक से आप देखते हैं डोजी कैंडल क्रिएट किया, जो कि बहुत ही रेयर देखने को मिलता है। अगर आप बैक टेस्ट करेंगे तो ये बहुत ही रेयर देखने को मिलेगा कि इस तरह के continuous on the weekly time frame basis doji candle create. ये क्यों क्रिएट हुआ, इसके पीछे आप रीजन कह सकते हैं कि मार्केट में बजट सेशन है, बजट सेशन के पूर्व मार्केट को जो भी कुछ एडजस्टमेंट करने वो कर रहा हो, मार्केट बिल्कुल बिल्कुल एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है। इवन आप देख सकते हैं कि one two three four last four week से आपका nifty जो है केवल 18,200 से लेकर 17,800 के बीच में, मतलब हार्डली आप देख सकते हैं कि 400 पॉइंट में आप nifty आपका ट्रेड कर रहा है लास्ट फोर वीक से। That is huge number. इतना बहुत कम होता है कि इतना ज़्यादा टाइम आपका nifty जो है, मतलब स्पेशली आपका इंडेक्स जो है इतने छोटी रेंज में टाइम लगा है, लेकिन फिलहाल ये लगा रहा है। तो आप सोच सकते हैं कि जब भी इस रेंज का ब्रेकआउट होगा, चाहे ब्रेकआउट हो या ब्रेकडाउन हो, तो then बहुत ही होता है ना कि तूफान या तूफान से पहले की शांति, तो हो सकता है कि जब मार्केट ब्रेकआउट करे या ब्रेकडाउन करे तो फिर देख कोई तूफान आ जाए जिससे बड़ा सा मूवमेंट में देखने को मिले, तो उसका वेट करिए। और वेट, और ये वेट कितना लंबा खींचेगा हमें नहीं पता, लेकिन जब भी आएगा काफ़ी बड़ा मोमेंटम होने वाला, तो गेट रेडी फॉर that, उस बड़े मोमेंट्स को कैच करने के लिए अपने सेटअप्स के साथ में। क्लियर? Now discuss कर, यहाँ पे इंडिकेटर्स का यूज करते हैं। लास्ट टाइम यूज किया था हम बोलिंजर बैंड को यूज करते हैं। Now again Bollinger band देखेंगे कि वीकली टाइम फ्रेम बेसिस पे आपका अगेन ट्वेंटी एस एम ए के ऊपर आपका कंटिन्यूअस होल्ड कर रहा है nifty है, तो तब तक जब तक nifty जो है इस लेवल को होल्ड कर रहा है ना, मार the level काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। जब तक nifty आपका इस लेवल को होल्ड कर रहा है तब तक आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, 17,700 से लेकर 17,800 तक का लेवल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं nifty में। जब तक nifty इस लेवल को होल्ड करेगा nifty में बड़ा फॉल नहीं आने वाला है। अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन करता है दिन बड़ा फॉल आने वाला है। तो अगर nifty इसके आसपास आपको मिले तो श्योर शॉट आप बाय करिएगा। टारगेट आपका अगेन 18,000 का लेवल फर्स्ट और देन 18,200 का सेकंड टारगेट होने वाला है, क्योंकि मार्केट उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है तो उसी रेंज को हमको प्ले करना है। क्लियर?
अगर मार्केट ब्रेकआउट होता है, suppose that market upper side में ब्रेकआउट होता है, 18,200 का लेवल है, इसके ऊपर अगर nifty सस्टेन करता है, क्लोजिंग देता है, देन ब्रेकआउट होगा, ब्रेकआउट करेगा फिर टारगेट कहाँ होना है, देन टारगेट आपका फर्स्ट टारगेट जो आपको होने वाला है 18,600, सेकंड टारगेट आपका 18,800 एंड 18,600 का से लेकर 18,800 तक का लेवल आपको मतलब 400 से लेकर 600 तक का मूवमेंट्स आपको इसमें nifty में देखने को मिल सकता है। क्लियर। ब्रेकडाउन अगर होता है तो ब्रेकडाउन करेगा तो फिर आपको यहाँ से सीधा आपको 17,200 का लेवल देखने को मिलेगा, मतलब ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स का आपको डाउन मूव nifty में देखने को मिल सकता है। That is a huge number for nifty. Now आप चार्ट्स को कन्वर्ट करते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। डेली टाइम फ्रेम में चार्ट्स को कन्वर्ट करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा एक मैटर है, इसको आपको थोड़ा सा एनालाइज करना पड़ेगा। नाउ अगेन आप देखेंगे अगर डेली टाइम फ्रेम पे तो nifty ने 20 एस एम ए लाइन के ऊपर क्लोज दिया, इसके ऊपर मार्केट गया अभी, लेकिन अगेन फ्राइडे वाले दिन इसने 20 एस एम ए के नीचे क्लोज दिया है। That is not a good sign. But one more thing यहाँ पे हम कैलकुलेट करेंगे, first remove the hide the Bollinger band. Now जैसे बोलिंजर बैंड को हाइड करते हैं और यहाँ पे हम एक ट्रेड लाइन ड्रॉ करते हैं। देखिए ये ट्रेड लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आपको समझने के लिए कि लास्ट जो बैंक nifty ने हाई लगाया था और यहाँ से ट्रेड लाइन को ड्रॉ करेंगे, देन आपको विजुअल होगा कि लास्ट आप 3-4 दिन पहले लास्ट वाले सेशन में nifty ने इस ट्रेड लाइन को ब्रेकआउट किया था, ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर गया था। ना अब क्या होता है, आप देखें नॉर्मली कोई ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद क्या होता है, ब्रेकआउट हुआ देन वापस रिटेस्ट आया है देन ब्रेकआउट। अगर ये पॉसिबिलिटी बन रही है देन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि nifty जो है 17,900 के आसपास में आपको 17,900 या 17,950 के आसपास में देखने को आपको मिले। क्योंकि इस लेवल के इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर इस लेवल तक आता है nifty that that means कि nifty क्या है रिटेस्ट करने आ गया, और यहाँ पे अगर मार्केट ब्रेकआउट किया देन रिटेस्ट कर रहा है, और रिटेस्ट करके अगर वापस निकलता है देन आप सोच सकते हैं काफ़ी बड़ा मूवमेंट आने वाला है। तो दोनों कंसर्न है कि 20 एस एम ए के नीचे अगर मार्केट क्लोज किया है तो हो सकता है मार्केट जो है इस जो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट था इसको रिटेस्ट करने आए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल हो सकता है कि nifty अगर इसको ब्रेकआउट को रिटेस्ट करे फिर वापस निकले, तो इसको केयरफुली वॉच करके देखना है। लेकिन लोअर साइड में जब तक मार्केट इस लेवल को होल्ड कर रहा है तब तक टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके नीचे मार्केट क्लोज करता है देन टेंशन लेने की हमको ज़रूरत है ना। ये तो बात हो गई हमारी डेली और वीकली टाइम फ्रेम की। बात करते हैं मंडे को कैसे ट्रेड को प्लान करना है। फॉर दैट हम चार्ट को कन्वर्ट करते हैं आवरली टाइम फ्रेम पे। आवरली टाइम फ्रेम से थोड़ा सा आपको लेवल्स क्लियर हो जाएंगे। ना आवरली चार्ट फ्रेम में देखेंगे तो लेवल्स बहुत ही क्लियरली विजिबल हैं कि अगर nifty जो है, थोड़ा चार्ट्स को और जूम इन करते हैं, यस, कि ये हमारा टाइम ट्रेंड लाइन है जिसकी मैं बात अभी कर रहा था। तो ये ट्रेंड लाइन भी आपका इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा, ये लेवल आपका अगर मंडे का आप देखेंगे मंडे के सेशन में ये आपको लेवल इंपॉर्टेंस होने वाला है ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेने के लिए। और यहीं पर अगर आप देखेंगे तो लास्ट स्विंग लो जो था इसी था, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है आपका nifty के लिए। ये जो जोन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है।
क्लियर 17,960 से लेकर 17,880 तक का लेवल, मतलब ये 50-60 पॉइंट्स का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर nifty सस्टेन करता है या कंसोलिडेट करता है, कंसोलिडेट करके फिर ब्रेकडाउन करता है, देन बड़ा फॉल आ सकता है। अदरवाइज मार्केट यहाँ सपोर्ट लेके ऊपर जाने की चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर डबल कॉन्फ्लुएंस एरिया आपका ट्रेंड लाइन का रिटेस्ट एरिया है, प्लस भी nifty का इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी है। सपोर्ट की बात करते हैं, थोड़ा सा चार्ट्स को जो करते हैं तो आप देखेंगे कि लास्ट टाइम भी nifty ने यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट्स लिया हुआ है। Let me use the yes, आप देखते हैं कि लास्ट टाइम भी nifty ने यहाँ पे कप, कपल ऑफ टाइम जो सपोर्ट लिया हुआ है। तो इस तरह से अगर nifty यहाँ पे आपको मिलता है देन काफ़ी अच्छा लेवल, बाइंग लेवल आपको मिल सकता है nifty में लॉन्ग करने के लिए फॉर शॉर्ट टर्म के लिए। ज़्यादा आप ये नहीं कह सकते कि बहुत बड़ा मूव आपको मिल, देखने को मिल जाएगा, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए आपको यहाँ से एक टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर इसको भी होल्ड नहीं करता, ब्रेकडाउन करता है, देन आपको 17,800 का लेवल जो इंपॉर्टेंट आपका लेवल है, जो बाइंग जोन का लेवल है, यहाँ पे आपको nifty मिल सकता है और यहाँ पे मिले तो फिर आपको बाइंग प्लान करना है। क्लियर नाउ चार्ट को कन्वर्ट करते हैं 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे कैसे हमको ट्रेड, एक्चुअल ट्रेड लेना है। तो अगेन 15 मिनट चार्ट पे जब कन्वर्ट करेंगे आपको तो लेवल सारे हमारे वही हैं, क्लियर, हर जो वीकली भी है, आपका डेली भी है और मंथली बेस पे भी है। लेवल्स आपका इंपॉर्टेंस कौन से आप देख सकते हैं कि लास्ट मैंने कपल ऑफ डिस्कस कर रहे थे कि ये वाला जो जोन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन आपके लिए होने वाला बाइंग के लिए, क्योंकि बेसिकली ये जोन क्या कन्फ्यूजिंग एरिया है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। क्योंकि लास्ट टाइम आप देखें काफ़ी देर कंसोलिडेट करने में ब्रेकडाउन दिया था, फिर वापस इसने ब्रेकआउट किया, फिर यहाँ पे आप देखें डब्ल्यू पैटर्न बना के मार्केट ऊपर गया, वापस मार्केट रिटेस्ट करना है तो इसी जोन से फिर वापस चला गया। तो हो सकता है कि मार्केट वापस आए और इसी जोन के आसपास फिर से आए, तो यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन का रिटेस्ट प्लस इस, इस जोन का जो ब्रेकआउट है इसका रिटेस्ट फिर से देखने को आपको मिल जा, मिल सकता है। तो फिर वो मार्केट अगर यहाँ पर आके फिर निकलता है देन आप फिर से बाइंग प्लानिंग कर सकते हैं। तो आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स ध्यान रखने जो हमें क्रिएट करना है। अगर nifty जो है इस लेवल को ब्रेक करता है, देखिए इंपॉर्टेंट लेवल क्योंकि 18,000 का लेवल है, अगर इसको ब्रेक करता है तो आप छोटा सा टारगेट मतलब 30 से 40 पॉइंट्स का टारगेट आपके लिए यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक शॉर्ट कर सकते हैं। इस एरिया में कोई ट्रेड प्लान नहीं करेंगे जब तक मार्केट अगर इसको ब्रेकडाउन करता है 17,850 के लेवल को ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन करता है, देन आप बाय प्लान करेंगे 17,700 तक के लिए या 17,750 तक के लिए आप यहाँ तक बाय प्लान कर, सेल, सेल ट्रेड प्लान कर पाएंगे या पुट बाय कर पाएंगे यहाँ के लिए। और वापस मार्केट यहाँ पे क्योंकि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, सपोर्ट एरिया है तो यहाँ पे फिर से आप बुलिश कैंडल देख के फिर से बाय प्लान कर पाएंगे, टारगेट आपका यहाँ तक होने वाला है। बात करते हैं अपर साइड का कहाँ तक हम जा सकते हैं, तो अपर साइड में अगर nifty ध्यान रखिएगा, थोड़ा चार्ट्स को करते हैं ना। अपर साइड में जाने के लिए अगर ध्यान रखिएगा nifty अगर जैसे ही इस लेवल को क्रॉस करता है, लेवल कौन सा क्रॉस करने का, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, that is 18,065 लेवल। अगर इस लेवल को अपर साइड में nifty क्रॉस करता है देन आप लॉन्ग के लिए जा सकते हैं। टारगेट आपका फर्स्ट टारगेट जो है 18,145 होने वाला, क्योंकि आप देखते हैं मल्टीपल टाइम्स ये बना हुआ। एंड देन इसके बाद आपका नेक्स्ट जो टारगेट है 18,185 से लेके 18,200 तक का नेक्स्ट लेवल है। यहाँ पे आपको प्रॉफिट्स जो बुक अपना कर लेना है, यहाँ पे वेट नहीं करना है, क्योंकि मार्केट रेंज में है तो आपको लोअर बैंड और अपर बैंड में क्लियर नॉलेज होनी चाहिए कि कहाँ पे आपको एंट्री लेनी है, कहाँ पे एग्जिट लेना है। अगर आप बायर हैं तो बायर के लिए वेट करेंगे, अगर आप सेलर के लिए तो आप सेलर के लिए अपने अपर बैंड को वेट करेंगे। जब आपके रेंज में आएगा तभी आप शॉर्ट करेंगे, बिना, बिना प्राइस एक्शन देखिए या चार्ट को समझिए, आप शॉर्ट मत करिएगा, लॉन्ग मत करिएगा। तो फ्रेंड्स ये थी डिटेल एनालिसिस आपके nifty के बारे में। I hope आपको लेवल्स जो है सारे क्लियर हो गए होंगे और आपको समझ में आ गया हो कैसे हमको ट्रेड प्लान करना है फॉर मंडे। तो फ्रेंड्स अभी तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे मैं डेली ट्रेड्स का अपडेट आपको शेयर करता हूँ, आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। और फ्रेंड्स अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब के बाद जो बेल आइकन इसको दबाना मत भूलिएगा। इससे क्या होगा कि आपको डे इस तरह इंपॉर्टेंट जो वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको कहीं मिस नहीं होगी, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एनालिसिस साथ। तब तक के लिए बी फियरलेस, लिव फियरलेस।